जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक पनीर, जिसके लिए मैं एक केजी पालक ली हूँ और अच्छे से कट करके धो ली हूँ और धोकर हम इसे उबालने के लिए बैठा लिए हूँ। अब हम यहाँ पे ग्रेवी के लिए तैयारी कर लेंगे। इसे 10 से 15 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ दी हूँ मैं। यहाँ हम ग्रेवी का तैयारी कर रहे हैं। चार टमाटर ली हूँ, पाँच हरी मिर्च ली हूँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा ली हूँ और पंद्रह से सोलह में लहसुन की कलियाँ ली हूँ, जिसे मैं अच्छे से छील ली थी। अब हम इसे एक साथ ग्राइंड कर लेंगे। इसका हम पेस्ट बना लिए हैं टमाटर, अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन का। अब हम इसे बना लेंगे, जिसके लिए फ़ौरन के लिए मैं ली हूँ पाँच हरी सूखी मिर्ची, आधा चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक इंच का, दो तेज़पत्ता और दो मैं बारीक कटा हुआ प्याज ले ली हूँ। हम यहाँ पे कढ़ाई बैठाए हैं गरम करने के लिए, जिसमें चार चम्मच सरसों का तेल डाली हूँ। और सबसे पहले हम यहाँ पे तेज़पत्ता डाल लेंगे। तेज़पत्ता डालने के बाद हम एक एक करके फ़ोरन का सामान डाल लेंगे, जिसमें सूखी मिर्च, गरम मसाला और जीरा है। इसके बाद हम दो तीन मिनट से टकने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज को हम अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। मीडियम आंच पर ही इसे भूनेंगे हम। ये देखिए हमारा प्याज अच्छे से भुन गया है। यहाँ हम मसाला निकाल ले रहे हैं। मसाला में हम एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर ली हूँ। और यहाँ पर मेरा 600 ग्राम पनीर है, जिसे मैं एक इंच के नाप से कट कर ली हूँ। अब हम इसमें प्याज हमारा भुन गया है, अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे। सारे मसाले को हम एक साथ डाल लेंगे। मसाला डालने के बाद हम इसे अच्छे तरह से भून लेंगे। जब तक हमारा तेल ना छोड़े तब तक हम इसे भूनेंगे। यहाँ मे, मेरा मसाला तब तक भून रहा है तब तक यहाँ हम पालक मेरा ठंडा हो गया और हम और हम इसका पेस्ट बना ले रहे हैं। पालक का यहाँ पानी में रख ली हूँ ग्रेवी में डालने के लिए और पालक को हम अच्छे तरह से पीस लेंगे। यहाँ हमारा पालक पीस गया है, अच्छे से इसे निकाल लेंगे हम।
ये देखिए, बारीक एकदम पीसे हैं। अब हम इसे मसाले में ऐड कर लेंगे। यहाँ मसाले में ऐड कर लिए हैं और हम इसे 10 मिनट भूने थे। वो मैं शो नहीं कर पाई आप लोगों को, मेरा कैमरा ऑफ़ हो गया था। पालक डालने के बाद 10 मिनट हम भूने थे पालक को, उसके बाद हम पनीर को ऐड किए हैं। पनीर को हम डाल, पनीर डालने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। इसमें हम ग्राइंडर में थोड़ा पानी डालकर, पालक का पानी डालकर सब्ज़ी में ऐड कर ले रहे हैं और इसे अच्छे से चला लेंगे और ढक देंगे। यह हमारा पालक पनीर लगभग बन चुका है। अब हम इसमें क्रीम ऐड कर ले रहे हैं। क्रीम ऐड करने के बाद इसे ढक देंगे। यहाँ हम तड़के के लिए एक करछुल लिए हैं, उसमें हम दो चम्मच घी डाले हैं, शुद्ध घी। उसमें हम पाँच से छः सूखी मिर्ची डाल देंगे और फिर हम इसमें पाँच छः लहसुन की कलियाँ, जिसे मैं बारीक चॉप कर ली थी, उसे डाल ली हूँ घी गर्म होने के बाद। फिर हम इसमें सूखी मिर्ची ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे और फिर हम पालक को तड़का लगा देंगे। एकदम हमारा पालक पनीर बनकर रेडी हो गया है बहुत अच्छे से। देखिए, चार पाँच में हरी मिर्च भी ऊपर से डाल दी थी कट करके। अब हम इसे सर्व करेंगे गर्मा गर्म। ये बाउल में हम निकाल लिए हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। निकालने के बाद हम इसे क्रीम से अच्छे से गार्निश कर लेंगे और हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।